Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. तो फाइनली इस सीरीज़ में हम कुछ और कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म देखेंगे, साथ ही ये भी जानेंगे कि इन शॉर्ट फॉर्म का, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म का जो नेगेटिव बनाते हैं तो नेगेटिव बनाते समय कब Helping Verb शॉर्ट होकर सब्जेक्ट के साथ जुड़ता है और कब not short होकर के Helping Verb के साथ जुड़ता है। साथ ही नेगेटिव सेंटेंस में not any और नो का प्रयोग भी देखेंगे, नहीं कहाँ, कैसे हम not any की जगह पर नो का प्रयोग कर सकते हैं, और देखेंगे कि हैव का प्रयोग करके कितनी तरह से सेंटेंस को नेगेटिव बना, बनाया जा सकता है। ये सारे कन्फ्यूज़न इस वीडियो में हम कवर करेंगे और सारे कन्फ्यूज़न को दूर भी करेंगे। नेक्स्ट तो हम देखते हैं कि सबसे पहले कि प्रोनाउन के साथ जब Helping Verb जुड़ रहा है तो उस समय इसे कैसे लिखा जाता है और कैसे इसका प्रोनाउंसिएशन किया जाता है। तो यहाँ देखिए कि यहाँ पर है here is, here is, here pronoun है यहाँ, इज क्या है, Helping Verb. इसी तरह पूरा है। Here is को जब हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं तो आई को, Helping Verb के आई को हम यहाँ से हटा देते हैं, विलोपित कर देते हैं, लुप्त कर देते हैं और उसकी जगह हम लगाते हैं एपोस्ट्रॉफी और एस लगाते हैं और इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो होता है here is, here is, here is. There is, यहाँ भी वही होता है कि आई को विलोपित करके यहाँ पर हम एपोस्ट्रॉफी लगाते हैं और एस लगा देते हैं और इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है there is, there is. Next आता है that is, same process है और इसका जो प्रोनाउंसिएशन है that's, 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 मेरे साथ बोलिए, है ना। Then आता है that will. तो इसका जब हम शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म लिखते हैं, तो आप देखिए कि डब्लू और आई दोनों को हम विलोपित करते हैं और इसकी जगह हम क्या लगाते हैं, एपोस्ट्रॉफी लगाते हैं और एल एल लिखते हैं। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, दैटल, दैटल।
That'll. Then how is, how is में भी आई विलोपित करके एपोस्ट्रोफी लगता है, एस लिखते हैं। Then how's, how's, how's. What will, same W I को विलोपित करते हैं, एपोस्ट्रोफी लगाते हैं और डबल एल यहाँ पर लिखते हैं। वॉटल, वॉटल, वॉटल। नेक्स्ट देखते हैं कि, अम, what is, same pronunciation आता है इसका what's, what's, what's. When is pronunciation आता है, सेम प्रोसेस लग रहा, आई हट रहा है, एपोस्ट्रोफी लग रहा है और एस लिखा जा रहा है। When is pronunciation आता है when's, when's, when's. Where is pronunciation आता है इसका where is, where is, where is. Who is, who is pronunciation आता है whose, whose, whose. Who would, who would के लिए आप देखिए डब्ल्यू ओ यू एल पूरा विलोपित होता है और इसकी जगह एपोस्ट्रोफी आता है और लिखा जाता है डी को। ठीक है, तो इसको हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे? Who'd, who'd, who'd. Then who will, will में डब्ल्यू आई को हम विलोपित करते हैं, एपोस्ट्रोफी लगाते हैं और डबल एल लिखते हैं। Who'll, who'll, who'll. Okay, hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो ये शॉर्ट फॉर्म देखने के बाद अब हम देखते हैं कि प्रोनाउन के साथ अगर Helping Verb को का शॉर्ट फॉर्म लिखना है तो हम कैसे लिखते हैं और इसका प्रोनाउंसिएशन भी हम कैसे करते हैं। तो अब आप देखिए कि ये जो हम अगला जो स्लाइड लिए हैं इसमें हम ये देखेंगे कि Helping Verb का जो शॉर्ट फॉर्म है ये जब सब्जेक्ट से जुड़ता है तब क्या होता है। ठीक है, तो Helping Verb का शॉर्ट फॉर्म यहाँ थोड़ा समझ लीजिए कि यहाँ ये Helping Verb है और ये सब्जेक्ट है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं they are, ठीक है। तो यहाँ आर हमारा Helping Verb है और दे हमारा सब्जेक्ट है। आर Helping Verb या इसे एक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। तो जब एक्सिलरी वर्ब का शॉर्ट फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म हम क्या लिखेंगे, एपोस्ट्रॉफी लगा करके आर ई लिखेंगे। सब्जेक्ट के साथ जुड़ता है, यानी कि जब ये दे के साथ जुड़ता है तो नेगेटिव जब हम इस सेंटेंस का बनाते हैं तो इस समय हम नॉट को पूरा लिखते हैं। तो they are not busy, इसमें अगर आप शॉर्ट फॉर्म बना रहे हैं तो सब्जेक्ट के साथ अगर आप Helping Verb को जोड़ रहे हैं तो क्या हो जाएगा, they are not busy. Sonu is not here, Sonu is not here. Then Sonu subject के साथ अगर इसको आप जोड़ रहे हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म लगा रहे हैं, Helping Verb इसको जब आप सोनू के साथ जोड़ रहे हैं, सब्जेक्ट के साथ जोड़ रहे हैं, तो क्या बनेगा ये, सोनू's not here, not पूरा लिखा जाएगा। It is not good, it के साथ जब आप Helping Verb इसको जोड़ रहे हैं तो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाएगा और नॉट को पूरा लिखा जाएगा। It's not good. I am not studying, I am को अगर आप जोड़ रहे हैं तो एम शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाएगा और नॉट को पूरा लिखा जाएगा। ये रूल है कि अगर आप Helping Verbs को सब्जेक्ट के साथ जोड़ रहे हैं तो नॉट को पूरा लिखा जाता है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं कि जब एक्सिलरी वर्ब को पूरा हम लिखते हैं तो हम नॉट को शॉर्ट फॉर्म करके उसके साथ जोड़ देते हैं, है ना। तो अभी आपने देखा कि they aren't busy, दे यहाँ पर क्या है, they aren't busy, है ना। तो यहाँ पर, अ, हमारा एक्सिलरी वर्ब आर है, ठीक है। इसके साथ हम आर को सब्जेक्ट के साथ नहीं जोड़ रहे हैं, बल्कि आर को नॉट के शॉर्ट फॉर्म में जोड़ रहे हैं। तो दे, दे लिख दिया, आर और नॉट को शॉर्ट फॉर्म कर दिया, are aren't busy, they aren't busy. पहले क्या लिखा था, they are not busy, ने क्या लिखा था, they are, they है ना। पहले लिखा था they are not busy, subject के साथ Helping Verb को जोड़ा था, नॉट को पूरा लिखा था, लेकिन यहाँ they aren't busy, हमने Helping Verb को पूरा लिखा है और नॉट को शॉर्ट फॉर्म लगा करके इसके साथ जोड़ दिया है। इसी तरह पहले आपने लिखा था सोनू is not here, लेकिन यहाँ अगर आप इसको पूरा लिख रहे हैं, Helping Verb को पूरा लिख रहे हैं, ऑक्सिलरी को पूरा लिख रहे हैं, तो नॉट को शॉर्ट फॉर्म करके इसके साथ जोड़िएगा, Sonu isn't here. It isn't good, पहले आपने लिखा था it's not good, ठीक है, क्या लिखा था आपने, it's not good, तो इट के साथ आपने Helping Verb को जोड़ा था और नॉट को पूरा लिखा था, लेकिन अभी आप क्या कर रहे हैं कि इसको आप पूरा लिख रहे हैं, Helping Verb को पूरा लिख रहे हैं और नॉट को शॉर्ट फॉर्म करके इसमें आप जोड़ दे रहे हैं। तो ये मतलब रूल है कि Helping Verb और नॉट दोनों में से किसी एक को ही शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है। अगर Helping Verb short form में है तो नॉट को पूरा लिखा जाता है, ठीक है, और अगर Helping Verb को पूरा लिखा गया है तो नॉट को शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है। दोनों में से कैसे भी लिखें दोनों ही सही होते हैं, सिर्फ ये लिखने का अलग-अलग तरीका होता है। तो यहाँ पर एक और एग्जाम्पल दे, देखते हैं जिसमें कि बताया गया है not any की जगह नो का यूज़ कैसे किया जाता है। इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है लर्नर्स को कि not any सही है कि नो सही है। भाई दोनों सही है, ठीक है। आप कान को घुमा के पकड़ो या सीधे पकड़ो, कान ही पकड़ में आता है ना। तो there aren't any boys in the park, there aren't not any boys in the park, या there are no boys in the park. Both the sentences are correct. दोनों ही सेंटेंस अगर आप देखें तो बिल्कुल सही है। फिर there isn't any milk in the pot, not any, ठीक है, there is no milk in the pot. तो आप not any की जगह नो का यूज़ कर सकते हैं, नो की जगह आप not any का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और आप देखिए कि यहाँ पर not any के साथ काउंटेबल नाउन है, नो के साथ काउंटेबल नाउन है। साथ ही not any या नो के साथ अनकाउंटेबल नाउन भी है। तो आप काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के साथ आप not any या नो का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो दोनों सेंटेंसेस के अर्थ में कोई अंतर नहीं है। Not any या नो का प्रयोग नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है और इसके बाद आने वाला नाउन काउंटेबल हो सकता है, यानी कि सिंगुलर या प्लूरल हो सकता है या अनकाउंटेबल भी हो सकता है। चलिए एक बार फिर इसको हम एग्जाम्पल के से देख लेते हैं। लिखा है there not any, there aren't any student in classroom, plural number है, यानी काउंटेबल है। Are not की जगह आप नो, not any की जगह आप नो का यूज़ कर सकते हैं। तो there are no students यानी कि प्लूरल है। इसी तरह there isn't any milk in the, sorry, there isn't any ink in the pen, not any ink कैसा है, अनकाउंटेबल है। तो not any की जगह आप नो का यूज़ कर सकते हैं। There is no ink in the pen. तो इस तरह से अब जो कन्फ्यूज़न है, I think कि आपका कन्फ्यूज़न दूर हो चुका होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जिस तरह से not any और नो के यूज़ को लेकर के कन्फ्यूज़न रहता है, उसी तरह का कन्फ्यूज़न हैज़ have के नेगेटिव को लेकर के भी लोगों में रहता है। हैज़ या हैव का नेगेटिव भी कई तरीके से बनाया जाता है और अगर सही तरीके से बनाया गया है तो सभी एग्जाम्पल आपके सभी जो सेंटेंस है वो सही रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए कि तीन यूज़ किया गया है, she hasn't a car, she hasn't got a car, she doesn't have a car. ठीक है, तो she hasn't a car, उसके पास कार नहीं है। She hasn't got a car, ये भी सही है, उसके पास कार नहीं है। She doesn't have a car, does do does did के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, तो यहाँ पर क्या आया है, हैव आया है। She doesn't have a car, है ना। तो इस तरह से तीनों सेंटेंस हैज़ को लेकर के बनता है, जो हैज़ और हैव को लेके बनता है, ये तीनों सेंटेंसेस सही है, है ना। बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा और कॉन्फिडेंट होकर के आप अपना आगे बढ़िएगा। तो होप कि आपके सभी कंफ्यूजन जो हैं वो दूर हो गए होंगे और अगर किसी और विषय में या इसमें ही अगर कोई कंफ्यूजन बाकी है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा, मैं उसे दूर करने की कोशिश ज़रूर करूँगी। Thank you, thanks for watching the video.